Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट कवर करने वाले हैं। थ्री मल्टीप्लाई ज़ीरो ज़ीरो क्यों होता है, या फिर सेवन मल्टीप्लाई ज़ीरो ज़ीरो क्यों होता है, या किसी भी नंबर को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करें तो ज़ीरो क्यों होता है, आज हम इसका रीजन जानेंगे। बड़े ध्यान से एग्जाम्पल देखिएगा। ये देखिए, मैंने लिखा टू मल्टीप्लाई थ्री, सबको पता है सिक्स होता है, राइट। लेकिन अगर मैं इसी को दोबारा बोल के दिखाऊं, टू मल्टीप्लाई थ्री को मैं ये भी बोलता हूं ना, टू टाइम्स थ्री, राइट। अब टू टाइम्स थ्री का मतलब, टू टाइम्स थ्री मतलब थ्री को दो बार लिखना या थ्री को दो बार ऐड करना। टू टाइम्स मतलब दो बार, किसको, तीन को। तो मैं दो बार तीन को ऐड करूंगा तो मतलब थ्री प्लस थ्री किसके इक्वल बनेगा, सिक्स के। इस बात को समझिए, टू टाइम्स थ्री मतलब दो बार तीन को ऐड करना। तो आंसर तो देखो वही सिक्स आता है, तो यहां भी सिक्स आ गया, कोई फर्क नहीं पड़ता। और देखिए एक बार, मान लीजिए मेरे पास ऐसा हो थ्री टाइम्स फोर, हमें पता है ना थ्री मल्टीप्लाई फोर ट्वेल्व होता है, लेकिन थ्री टाइम्स फोर मतलब तीन बार चार को ऐड करना। चलिए ऐड कर दिया, तो देखो ये भी कितना बना, ट्वेल्व बना। तो अब ऊपर वाले क्वेश्चन पे आ जाइए, क्या है, थ्री टाइम्स ज़ीरो, तीन बार ज़ीरो। मैं फिर भी पूरा लिख के दिखा रहा हूं, थ्री टाइम्स ज़ीरो मतलब तीन बार ज़ीरो को ऐड करो, तो कर देते हैं zero plus zero plus zero, तीन बार ऐड करेंगे तो आएगा क्या, ज़ीरो ही आएगा। बिल्कुल ठीक है, इसीलिए तो थ्री टाइम ज़ीरो ज़ीरो होता है। अब आप इसी तरह से ये जो सेवन टाइम्स ज़ीरो है, अब मैं यहां अगर लिखूं सेवन टाइम्स ज़ीरो, तो भाई इसका मतलब क्या है कि सात बार ज़ीरो को ऐड करो, कर दो फिर दो तीन चार पाँच छः और सात, सात बार ऐड कर दिया तो जितनी बार मर्जी कर लो आंसर तो ज़ीरो ही आएगा। तो बस इसी तरह का ही तो कंसेप्ट है, इसीलिए ही थ्री मल्टीप्लाई ज़ीरो ज़ीरो है, सेवन मल्टीप्लाई ज़ीरो ज़ीरो है, या कोई भी नंबर आ जाए, फिफ्टीन मल्टीप्लाई ज़ीरो आ जाए तो वो भी ज़ीरो होगा। तो बिल्कुल सिंपल कंसेप्ट है, हमने कोई इसमें कोई मुश्किल काम नहीं पड़ा, सिर्फ और सिर्फ इस लाइन को रीड किया, इस लाइन को हिंदी में ट्रांसलेट किया और उसी को हमने मैथ्स की फॉर्म में लिख दिया। अगर टू टाइम्स थ्री का मतलब क्या होता है उसी को ही लेकर चले हम और फाइनली ज़ीरो को भी प्रूव कर दिया। आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.